So hello everyone, welcome back to KshipRaj world. और आज मैं आपसे मिनी ब्लॉग शेयर करने वाली हूँ और ये व्लॉग है jaipur Metro का। मेरा फर्स्ट मेट्रो का सफ़र कैसा रहा वो मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ हम आ गए हैं मेट्रो में <laughs> राइड करने के लिए। तो मेट्रो का हम वेट कर रहे हैं और यहाँ से हम जाएंगे बड़ी चौपड़, यानी कि मार्केट साइड हमें जाना है, तो मेट्रो से हम लोग जाएंगे। तो प्राची और जीजा जी ने बोला कि कभी मेट्रो में मतलब मैंने सफ़र नहीं किया, तो मेट्रो का सफ़र करते हैं। तो ये आ गई है मेट्रो और हम लोग बस वेट ही कर रहे थे। यहाँ तक मेट्रो स्टेशन तक हम बाई कार आए थे, आफ्टर डैट हम यहाँ पे मेट्रो से जाएंगे। तो सब लोग, अभी हमें सीट नहीं मिली है, सब लोग हम लोग खड़े हैं और थोड़ी देर बाद हमें सीट भी मिल ही जाएगी। और जैसे जैसे स्टेशंस आते जाएंगे वैसे वैसे आ, सीट भी हमें मिल ही जाएगी। तो बस हम खड़े हैं और मैं एंजॉय कर रही हूँ। प्राची मेरी वीडियो क्लिप बना रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना छोटा सा व्लॉग, मिनी व्लॉग आप सबके साथ शेयर किया जाए। हम लोग ये व्लॉग मैं थोड़ा सा लेट आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मसूरी से जब हम लोग वापस आए थे तो वन डे मैंने जयपुर स्टे किया था, तब का ये व्लॉग है। और यहाँ से बस हम लोग अब पहुँच चुके हैं, आ, मतलब मेट्रो स्टेशन जो था ना हमारा लास्ट स्टॉपेज जो था, वहाँ हम पहुँच चुके हैं। वहाँ से हम जाएंगे सिटी साइड, थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी तो इस वजह से हम लोग यहाँ आए थे सिटी साइड, क्योंकि मसूरी से हम लोग मम्मी जागृति वगैरह के लिए कुछ नहीं लेके आ पाए थे, इसलिए हमने सोचा सिटी साइड से कुछ ख़रीद लेते हैं। तो यहाँ हम पहुँच गए हैं हवा महल की तरफ। तो छोटी जो छोटी सी वीडियो क्लिप है वो मैंने हवा महल की भी ले ली है। और उस दिन क्या है फ्रेंड्स, बारिश भी आ गई थी, तो हल्की हल्की रिमझिम रिमझिम बारिश भी आ रही थी, तो वो भी हम लोग एंजॉय कर रहे थे। और शॉपिंग वगैरह करने के बाद हम लोग खाना खाने के लिए एक जगह पे रुक गए थे। तो ये है बेझड़ की रोटी, आलू प्याज टमाटर की सब्ज़ी थी और लहसुन की चटनी थी, रायता था।
तो बस हम लोगों ने खाना खाया और उसके बाद बच्चों का मन था कि वो आइसक्रीम खाएं, तो पास में ही आइसक्रीम वाले भैया खड़े थे, तो बच्चों ने और हम सब लोगों ने आइसक्रीम ले ली थी। तो फ्रेंड्स ये था मेरा jaipur Metro का मिनी व्लॉग और ये आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी अच्छे से व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।